Sukesh sir पुनः आपके सामने अल्फ़ाबेट चैप्टर का क्लास टू लेकर के आया हूँ। और कल हमने पढ़ा था इसमें अल्फ़ाबेट चैप्टर का type one, position of letters और टाइप टू पढ़ा था स्ट्रेट ऑर्डर ऑफ अल्फ़ाबेट। आज हम लोग पढ़ेंगे टाइप थर्ड, इसका opposite order alphabet. Opposite order alphabet का मतलब हुआ अगर हम अल्फ़ाबेट को उल्टे क्रम में जेड से लेकर के ए तक लिख देते हैं तो ये हमारा हो जाएगा अपोजिट ऑर्डर अल्फ़ाबेट। अब इसमें भी अपोजिट ऑर्डर अल्फ़ाबेट में भी जो होता है दो तरह का डायरेक्शन इसमें भी होता है। फर्स्ट डायरेक्शन इसका है आपका सिंगल डायरेक्शन, सिंगल डायरेक्शन, और दूसरा है आपका इसमें भी बोथ डायरेक्शन। आपको सिंगल डायरेक्शन और बोथ डायरेक्शन दोनों के बारे में कल के क्लास में मैं बता चुका हूँ क्या है, इसीलिए इसमें जो है हम लोग को आगे बताने की ज़रूरत है नहीं। सिंगल डायरेक्शन का अगर क्वेश्चन आएगा तो इसमें क्या करेंगे वो आप पीसी निकालने का फार्मूला सिंगल डायरेक्शन के लिए आप सीखे हुए हैं। पीसी बराबर क्या होता है, पहले वाला माइनस दूसरा वाला। और बोथ डायरेक्शन के लिए हम लोग पढ़े हुए हैं पीसी निकालने के लिए पहले वाला प्लस दूसरा वाला, ठीक है, पहले वाला प्लस दूसरा वाला। अब यहाँ देखिए सिंगल डायरेक्शन में पहले वाले दूसरे वाले को घटाएंगे और बोथ डायरेक्शन में पहले वाले दूसरे वाले को जोड़ेंगे। ये चीज़ आप कल की क्लास में पढ़े हुए हैं। लेकिन अगर अपोजिट अल्फ़ाबेट का क्वेश्चन होगा, इसमें क्वेश्चन में लिखा हुआ रहेगा, क्वेश्चन का पैटर्न देखिए किस तरह का रहता है। देगा एग्जाम्पल एक बता रहे हैं हम। यदि अंग्रेजी वर्णमाला में, यदि अंग्रेजी वर्णमाला को विपरीत क्रम में, विपरीत क्रम में लिखा जाए तो दाएं से अठारहवें अक्षर के बाएं का नौवां अक्षर कौन सा होगा। ये हमारा क्वेश्चन हुआ। इसी पैटर्न का आपका अपोजिट और अल्फ़ाबेट का सारा क्वेश्चन रहेगा। अब देखिए इसमें ये क्वेश्चन आप देखिए, आप क्वेश्चन पहचानने का तरीका से समझ सकते हैं। दाएं से अठारहवें के, यहाँ भी दाएं ही कर लेते हैं हम, दाएं का नौवां अक्षर, दोनों जगह क्या है, दायां दायां है। तो ये क्वेश्चन किसका हो गया, सिंगल डायरेक्शन का क्वेश्चन हो गया, कल आप पढ़े थे। अब सिंगल डायरेक्शन का जो आप पीसी निकालने का तरीका सीखे हैं, पहले वाला माइनस दूसरा वाला निकालेंगे इसी तरह से। लेकिन वहाँ आप पढ़े थे आंसर निकालने में स्टेट ऑर्डर अल्फ़ाबेट में कि जो दिशा दिया रहता था उधर से ही आंसर निकाल देते थे। लेकिन यहाँ पर क्या करना है, जो फर्स्ट डायरेक्शन रहेगा उसके अपोजिट से, जैसे यहाँ दाएं दिया हुआ है निकालेंगे आंसर बाएं से। अब इस क्वेश्चन का को सॉल्व करके आपको बताते हैं। पीसी बराबर पहले, चूंकि सिंगल डायरेक्शन का क्वेश्चन है, दाएं से अठारह में के दाएं का नौ, अठारह में नौ गया कितना आ गया नौ। अब ये पूछ रहा है दाएं से, तो निकालेंगे इसको बाएं से, बाएं से नौवां अक्षर कौन सा हो गया आई, आपका आंसर हो गया आई। अब इसमें आप इस तरह का क्वेश्चन बनाने के लिए एक और क्वेश्चन हम देते हैं, यहाँ पर हम दे देते हैं बाएं से, लिख देते हैं इसी क्वेश्चन को चेंज करके बाएं से बीसवें अक्षर के बाएं का ग्यारहवां अक्षर कौन सा होगा निकालना है। हम लोग को क्या करना है, इसमें पीसी निकालना है। पीसी निकालेंगे तो बाएं से बीसवें के बाएं का ग्यारहवां, सिंगल एक्शन का क्वेश्चन है, बीस माइनस ग्यारह कितना हो गया नौ। अब ये नौ को निकालने का रहा है यहाँ बाएं से, तो इसका अपोजिट क्या होगा दाएं, यानी बाएं से कह रहा है तो निकालेंगे दाएं से। दाएं से नौवां निकालने के लिए फार्मूला जानते हैं आप, दाएं से को लेटर कर निकालना होगा तो सत्ताईस में माइनस करना हो तो सत्ताईस माइनस नौ कितना हो जाएगा अठारह, अठारहवां अक्षर आपका हो जाएगा आर, तो आंसर हो जाएगा आपका आर यहाँ पर। अगर इस तरह का क्वेश्चन आएगा तो आप लोग इजीली बना लेंगे। दो एग्जाम्पल से हमने समझा दिया आपको, बेहतरीन ढंग से समझने का प्रयास किए होंगे आप लोग। अब आइए हम लोग बोथ डायरेक्शन का क्वेश्चन कुछ देख लें इसी में। अब यहाँ पर देखिए बाएं से बीसवां अक्षर है, हम यहाँ पर लिख देते हैं बाएं से दसवें अक्षर, बाएं से दसवें अक्षर के यहाँ कर देते हैं दाएं का ग्यारहवां अक्षर, इसी को रहने दीजिए, ठीक है। अब यदि वर्णमाला को उल्टे क्रम में लिखा जाए, बाएं से दसवें अक्षर के दाएं का ग्यारहवां अक्षर, पीसी निकालें क्या, पहले वाले से वाले को जोड़ करके पीसी निकालें, यानी दस प्लस ग्यारह बराबर कितना हो गया इक्कीस। अब यहाँ देखिए उल्टे क्रम में लिखा हुआ है, तो यहाँ पहला डायरेक्शन आपका बाएं है, तो आंसर किधर से निकालेंगे, दाएं से। यानी दाएं से इक्कीसवां निकालने के लिए क्या करेंगे, सत्ताईस माइनस इक्कीस यानी छः होगा, छठा अक्षर आपका एफ हो जाएगा, आंसर हो जाएगा एफ। आइए इस पर दूसरा एग्जाम्पल करके देखते हैं हम लोग। अब यहाँ पर लिखते हैं हम दाएं से उन्नीसवें अक्षर के बाएं का छठा अक्षर, ठीक है। यदि अंग्रेजी वर्णमाला को विपरीत क्रम में लिखा जाए तो दाएं से उन्नीसवें अक्षर के बाएं का छठा अक्षर कौन सा होगा ये निकालना है। तो यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, पीसी निकालेंगे। पीसी जो है हमारा क्या हो जाएगा, उन्नीस है, उन्नीस में प्लस छः करें यानी पच्चीस हो जाएगा। अब पच्चीसवां कह रहा है दाएं से निकालें तो निकालें किधर से, बाएं से। बाएं से पच्चीसवां अक्षर कौन सा हो जाएगा, वाई, आंसर हो जाएगा आपका वाई। इस तरह से अपोजिट और अल्फ़ाबेट का जितना भी क्वेश्चन आएगा इसी टेक्निक से आप सारे क्वेश्चन को आसानी से सॉल्व कर सकते हैं, बना सकते हैं। अब आइए इसी क्वेश्चन को डिस्क्रिप्टिव अगर देखना चाहते हैं, दाएं से कहता है, दाएं से इट मीन्स इधर से चलेंगे, दाएं से उन्नीसवां, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह उन्नीस, दाएं से उन्नीसवां एस हो गया। उन्नीसवें के बाएं का छठा, इसके बाएं छः जाना है, एक दो तीन चार पाँच छः, क्या आ गया वाई। आप यहाँ भी देखिए वाई है और यहाँ भी वाई है। आपको शॉर्ट ट्रिक से बनाना है बनाइए या डिस्क्रिप्टिव बनाइए, जिस तरह से आपको समझ में आए उस तरह से क्वेश्चन को आप बना सकते हैं। और अगर आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए और लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट में ज़रूर लिखिए किस तरह का क्लास लग रहा है आप लोगों को। और मेरी जिज्ञासा रहती है कि आप लोग से सुने कि आप लोग को कैसा लग रहा है मेरा क्लास। आइए आगे हम देखते हैं इसमें टाइप फोर, टाइप फोर जो हमारा होगा वो देखेंगे इसमें। टाइप फोर देखेंगे हम लोग इसमें। टाइप फोर जो है हमारा वो है पोजिशनल काउंटिंग। टाइप फोर हमारा होगा positional counting. Type four positional काउंटिंग, पोजिशनल काउंटिंग। इसमें क्या रहेगा कि आपको कोई लेटर दे देगा दो या दो लेटर का पोजीशन दे देगा, उसके बीच में टोटल कितना अक्षर है वो पूछेगा, या फिर एकदम मध्य में एग्जैक्ट मिडिल में कौन सा अक्षर आता है उसके बारे में पूछेगा। अगर ऐसा क्वेश्चन आया तो हम लोग किस तरह से बनाएंगे। एक तो होता है इसमें दो तरह की बातें होंगी, एक होगा टोटल मिडवे लेटर और एक होगा आपका दूसरा इसमें एग्जैक्ट मिडिल लेटर में लेटर। एक होगा टोटल मिडवे लेटर, दूसरा होगा एग्जैक्ट मिडिल लेटर। अगर आपका टोटल मिडवे लेटर का क्वेश्चन आएगा तो हम लोग किस तरह से बनाएंगे उसके लिए आइए देखते हैं। टोटल मिडवे लेटर यानी बीच में टोटल कितना अक्षर आएगा, दो लेटर दे देगा या दो पोजीशन दे देगा, उसके बीच में कहेगा टोटल कितना अक्षर आएगा, वो निकालने लेगा तो कैसे निकालेंगे। अगर इसमें आपको सिंगल डायरेक्शन का क्वेश्चन हुआ, अगर आपका इसमें सिंगल डायरेक्शन का क्वेश्चन हुआ, सिंगल डायरेक्शन का क्वेश्चन हुआ, कुछ नहीं करना है, हाइयर माइनस लोअर कर दीजिए, आपका answer minus one, higher minus lower minus one कर दीजिए, आंसर आपका आ जाएगा। अब यहाँ पर देखिए हम लोग निकालेंगे क्वेश्चन का आंसर। इसमें एक क्वेश्चन लिखते हैं, अंग्रेजी वर्णमाला में, अंग्रेजी वर्णमाला में बाएं से सोलहवें तथा इक्कीसवें अक्षर के मध्य कुल कितना अक्षर है, कुल कितना अक्षर है। अब यहाँ देखिए आपको दिया है अंग्रेजी वर्णमाला है बाएं से सोलहवें और इक्कीसवें के मध्य टोटल कितना अक्षर है। आप फार्मूला लिखे हैं सिंगल डायरेक्शन, यहाँ पर बाएं से है, बाएं से ही दिया हुआ है, एक ही डायरेक्शन का चर्चा है, तो हम लोग निकालेंगे क्वेश्चन का आंसर। इसमें हायर दिया हुआ है इक्कीस, टोटल मिडवे लेटर को शॉर्ट में कर देते हैं टी एम एल बराबर हो जाएगा इक्कीस माइनस सोलह माइनस वन, इक्कीस में सोलह घटाएंगे तो हो जाएगा पाँच, अब पाँच में से अगर एक घटा दीजिएगा तो कितना हो जाएगा चार, आपका आंसर आ जाएगा चार। यानी बाएं से सोलह में और इक्कीसवें के मध्य हमारा कौन कितना लेटर है चार। आप देख सकते हैं सोलहवां अक्षर पी है, इक्कीसवां अक्षर यू है। पी और यू के बीच में क्यू होगा, आर होगा, एस होगा, टी होगा, ये चार लेटर होगा। तो हमारा इस तरह से डिस्क्रिप्टिव भी आ जाएगा और शॉर्ट ट्रिक से भी आंसर आ जाएगा। अब आइए इस पर हम लोग देखते हैं ये तो सिंगल डायरेक्शन रहेगा, इस तरह से निकाल लेंगे। अगर इसमें हमारा बोथ डायरेक्शन का क्वेश्चन रहेगा तो कैसे निकालेंगे? बोथ डायरेक्शन का क्वेश्चन आया तो किस तरह से काम करेंगे उसके बारे में जानते हैं थोड़ा। टोटल मिडवे लेटर में बोथ डायरेक्शन का क्वेश्चन अगर आ जाता है तो बोथ डायरेक्शन में बायां और दायां दोनों का चर्चा होता है, हम लोग इस चीज़ को पढ़े हुए हैं। बोथ डायरेक्शन का अगर क्वेश्चन आएगा तो सबसे पहले इसमें हमको एक नंबर फार्मूला नंबर एक, अगर हमारा पीसी बराबर हो जाता है, यानी बायां और दायां दोनों का सम जो है, यानी बायां दायां दोनों के सम को पीसी कहेंगे, पीसी हो जाता है 26 या 27 या 28, तो बीच में कोई अक्षर नहीं होगा। अगर हमारा पीसी बराबर हो जाता है 26 हो जाए या 27 हो जाए या फिर 28 हो जाए तो बीच में जो है कोई अक्षर नहीं होगा। दूसरा फार्मूला हमारा है, यदि पीसी हमारा बड़ा हो जाता है 28 से तो टीएमएल निकालेंगे, टोटल मिडवे लेटर बराबर हो जाएगा पीसी माइनस अट्ठाईस। तीसरा फार्मूला आपका इसमें आएगा, यदि पीसी हमारा छोटा हो जाता है 26 से तो टीएमएल निकल जाएगा इसका 26 माइनस पीसी करके। अब तीन फार्मूला यहाँ पर लिखे हैं हम लोग, तीनों फार्मूला से एक एक एग्जाम्पल करके आपको समझा देते हैं, आपका क्वेश्चन बन जाएगा। आइए एग्जाम्पल हम यहाँ पर लिख रहे हैं। एग्जाम्पल वन आपको यहाँ पर देखिए लिखना क्वेश्चन है, अंग्रेजी वर्णमाला में, अंग्रेजी वर्णमाला में बाएं से तेरहवें अक्षर तथा दाएं से चौदहवें अक्षर के मध्य कुल कितने अक्षर हैं। अब यहाँ देखिए, अंग्रेजी वर्णमाला में बाएं से तेरहवें अक्षर तथा दाएं से चौदहवें अक्षर के मध्य जो है टोटल कितना अक्षर है वो निकालना है हम लोगों को। तो यहाँ पर देखिए हम लोग निकालेंगे, सबसे पहला का हमारा पीसी निकालना, बाएं दाएं है दोनों को ऐड करना पड़ेगा। तेरह प्लस चौदह कितना हो गया सत्ताईस, पीसी बराबर हो गया ना सत्ताईस के। यहाँ देखिए पीसी अगर छब्बीस सत्ताईस अट्ठाईस हो तो कोई अक्षर नहीं होगा। इट मीन्स इस क्वेश्चन में कोई अक्षर नहीं होगा, आंसर हो जाएगा कोई नहीं, यानी एक भी लेटर जो है आपको बाएं से तेरह में और दाएं से चौदह में अक्षर के बीच में कोई अक्षर नहीं होगा। अब आइए दूसरा क्वेश्चन हम देखते हैं।
अंग्रेजी वर्णमाला में इसी क्वेश्चन में हम मिटा करके लिख देते हैं, अंग्रेजी वर्णमाला बाएं से अठारह में तथा दाएं से उन्नीस में अक्षर के मध्य कुल कितना अक्षर है ये निकालना है। अब देखिए इसमें क्या होगा, पीसी यहाँ भी निकालेंगे, अठारह प्लस उन्नीस तो कितना हो जाएगा, सैंतीस हो जाएगा। सैंतीस हमारा क्या हो गया, देखिए पीसी हमारा आ गया अट्ठाईस से बड़ा, तो क्या करेंगे इसमें सैंतीस में अट्ठाईस को घटा देंगे, घटाएंगे तो रिजल्ट कितना आ गया, नौ। यानी हमारा बाएं से उन्नीस में और दाएं, बाएं से अठारह में और दाएं से उन्नीस में अक्षर के मध्य टोटल कितना अक्षर है, नौ अक्षर है। अब आइए इस पर तीसरा एग्जाम्पल हम लोग करते हैं। तीसरा एग्जाम्पल जो हो जाएगा, यहाँ पर हम लिख देते हैं बाएं से आठ में तथा दाएं से चौथे अक्षर के मध्य कुल कितना अक्षर है। अब इसको बनाने के लिए हम लोग क्या करेंगे, देखिए पीसी निकालेंगे, पीसी हो जाएगा आठ प्लस चार बराबर कितना हो गया, बारह। अब देखिए यहाँ पे आपका पीसी जो हो गया वो छब्बीस से क्या हो गया, छोटा हो गया। अब क्या करेंगे, इसमें छब्बीस में पीसी को घटा देंगे, रिजल्ट कितना आ गया, चौदह, आंसर हो गया हमारा चौदह। यानी बाएं से आठ में और दाएं से चौथे अक्षर के मध्य टोटल कितना अक्षर होगा, चौदह अक्षर होगा। अब आइए हम लोग इसमें देखते हैं, ये तो आपका हो गया टोटल मिडिल लेटर की बात। अब इसमें देखते हैं हम लोग exact middle letter, positional counting में आगे हम देखते हैं exact middle letter. Exact middle letter. अब देखिए यहाँ पर दूसरा जो था पॉइंट एग्जैक्ट मिडिल लेटर, इसमें क्या होगा, दो अक्षर दे देगा या दो स्थानक्रम दे देगा, उसके एकदम मध्य में कौन सा अक्षर है, एक अक्षर आंसर के रूप में यहाँ आएगा। इसका भी क्वेश्चन अगर सिंगल डायरेक्शन का रहा तो हम लोग कैसे निकालेंगे, यहाँ देखिए सिंगल डायरेक्शन के लिए, सिंगल डायरेक्शन के लिए दोनों स्थान क्रम का योगफल, दोनों दो पोजीशन देगा, दोनों स्थान क्रम का योगफल यानी सम बाय टू। अब देखिए जब भी सिंगल डायरेक्शन का क्वेश्चन रहेगा तो, तो एग्जैक्ट मिडिल लेटर निकालने के लिए दोनों स्थान क्रम को जोड़ देंगे, उसमें दो से भागा दे देंगे, जो रिजल्ट आएगा उसको जिधर से डायरेक्शन यानी बाएं से दिया रहेगा तो बाएं से काउंट कर लेंगे, दाएं से दिया रहेगा तो दाएं से काउंट कर लेंगे। आइए एक एग्जाम्पल करके देखते हैं। इसमें लिखना है अंग्रेजी वर्णमाला में, अंग्रेजी वर्णमाला में दाएं से नौवें तथा ग्यारहवें अक्षर के मध्य कौन सा अक्षर होगा। अब यहाँ देखिए, यहाँ पर अंग्रेजी वर्णमाला कौन सा अक्षर होगा, एक अक्षर पूछा जा रहा है आपको। दाएं से नौवां था ग्यारहवां का रहा है, सिंगल एक्शन का क्वेश्चन है। अब क्या करेंगे, E M L exact middle letter को शॉर्ट में ई एम एल लिख सकते हैं। ई एम एल बराबर दोनों स्थिरांकों का योगफल लिखा हुआ है, तो नौ प्लस ग्यारह बाय टू, नौ में ग्यारह जोड़िएगा तो बीस हो जाएगा, बीस में दो से भागा दीजिएगा दस। अब दसवां यहाँ पर देखिए दाएं से लिखा हुआ है, दाएं से दसवां निकालने के लिए हम लोग क्या करेंगे, सत्ताईस माइनस दस यानी सत्रह, सत्रहवां अक्षर कौन सा हो जाएगा, क्यू। यानी दाएं से नौवें और ग्यारहवें के मध्य कौन सा अक्षर होगा, क्यू। आपका आंसर हो जाएगा क्यू। अब यहाँ पर देखिए इस तरह से इस फार्मूला से आप किसा भी क्वेश्चन आएगा एग्जैक्ट लेटर का सिंगल डायरेक्शन में हर एक क्वेश्चन का आप आंसर निकाल सकते हैं। लेकिन सवाल ये उठता है कि यहाँ दो से भागा दे रहे हैं, तो ऐसा भी कंडीशन आ सकता है कि इसको भागा दें तो पॉइंट में आ जाए, तो पॉइंट में कोई लेटर का पोजीशन होता नहीं है, इसलिए एग्जैक्ट मिडिल लेटर कोई भी एक लेटर नहीं आ सकता है, वहाँ पर दो लेटर आ सकता है आंसर। आइए ऐसा क्वेश्चन भी एक देख लेते हैं हम लोग। यहाँ पर दे देते हैं बाएं से, बाएं से ग्यारह में तथा चौदह में, ठीक है, ग्यारह में और चौदह में अक्षर दोनों को जोड़ेंगे, ग्यारह प्लस चौदह बाई टू करेंगे ई एम एल निकालने के लिए, जो आप सीखे हैं अभी। अब देखिए यहाँ पर जो है ग्यारह और चौदह का योगफल पच्चीस हो जाएगा, भागा देंगे साढ़े बारह हो जाएगा। साढ़े बारहवा तो कोई लेटर होता नहीं है, लेकिन आप बाएं से दिया है, ऐसा कर सकते हैं एक लेटर बारहवा ले लीजिए और एक तेरहवा ले लीजिए, आंसर आपका एल एम हो सकता है। लेकिन अगर विकल्प में एल एम लिखा हुआ है तो मारेंगे, नहीं लिखा हुआ है इसका आंसर हो जाएगा सीधा कोई नहीं। ठीक है, ऐसा क्वेश्चन आएगा तो आप लोग बना लेंगे इस इजी वे में। अब आइए इसमें हम लोग देखते हैं बोथ डायरेक्शन का क्वेश्चन। अगर बोथ डायरेक्शन का क्वेश्चन आएगा तो कैसे बनाएंगे, उसके लिए फॉर्मूला देखते हैं। बोथ डायरेक्शन, बोथ डायरेक्शन ही बायां दायां दोनों का चर्चा रहेगा। इसमें आप एक फॉर्मूला पढ़े हुए हैं पीछे, पीसी बराबर हो छब्बीस, सत्ताईस या अट्ठाईस के, तो कोई अक्षर नहीं होगा, कोई अक्षर नहीं होगा, ये पढ़े हुए हैं। दूसरा फॉर्मूला आप पढ़ लीजिए, यदि पीसी बराबर नहीं हो छब्बीस, सत्ताईस या अट्ठाईस के, यानी पीसी जो है छब्बीस से छोटा हो जाए या फिर अट्ठाईस से बड़ा हो जाए, दोनों के लिए एक ही कंडीशन है। आप क्या करें, सत्ताईस माइनस दायां, प्लस बायां बाय टू, यानी ई एम एल बराबर। अगर ऐसा कंडीशन आ जाता है हमारा पीसी जो है बराबर नहीं हो छब्बीस सत्ताईस अट्ठाईस के, तो क्या करेंगे, सत्ताईस में दायां को घटा के प्लस बायां कर देंगे, अब दो से भागा दे देंगे, हमारा आंसर आ जाएगा। आइए इसमें हम लोग देखते हैं बोथ डायरेक्शन का, का एक क्वेश्चन। क्वेश्चन है, अंग्रेजी वर्णमाला में अंग्रेजी वर्णमाला में बाएं से बारहवें अक्षर तथा दाएं से सोलहवें अक्षर के एकदम मध्य में कौन सा अक्षर होगा? ये क्वेश्चन है आपका। अंग्रेजी में बाएं से बारहवें तथा दाएं से, इसका पहले पीसी निकालिए, सबसे पहला काम हमारा बायां दायां दोनों को ऐड करेंगे, पीसी बराबर हो जाए बारह प्लस सोलह यानी कितना हो गया अट्ठाईस। अब यहाँ देखिए आप लिखे हुए पीसी अगर बराबर हो जाए छब्बीस सत्ताईस अट्ठाईस का तो कोई बीच में अक्षर नहीं होगा। पीसी हमारा अट्ठाईस आ गया तो आंसर क्या हो जाएगा, कोई नहीं, यानी एक भी अक्षर बीच में नहीं होगा। अब इसी में अब देखेंगे अगर हमारा पीसी बराबर नहीं होता छब्बीस सत्ताईस अट्ठाईस के तो क्या करेंगे, यहाँ पर हम लोग चेंज कर लेते हैं डिजिट को, यहाँ पर कर देते हैं दस और यहाँ पर कर देते हैं नौ, ठीक है। अब आप निकालिए यहाँ पर पीसी तो आपको समझ में आएगा। यहाँ पीसी निकालें, ये आप देखिएगा पीसी निकालिएगा तो नौ और दस कितना हो जाएगा, उन्नीस हो जाएगा। उन्नीस आपका छब्बीस से छोटा है तो ये वाला फार्मूला लागू होगा। अब यहाँ पर आप लिखिए ई एम एल बराबर सत्ताईस माइनस दाएं से, दाएं से कितना है नौ दिया हुआ है तो माइनस नौ कर लीजिए, प्लस बाएं से दस दिया हुआ है दस कर लीजिए, बाय टू कर दीजिए। सत्ताईस में नौ गया अठारह हो जाएगा, अठारह प्लस दस बाय टू यानी अठारह में दस कितना हो जाएगा अट्ठाईस बाय टू यानी हो जाएगा चौदह। फर्स्ट डायरेक्शन क्या दिया बाएं से, बाएं से चौदहवां अक्षर कौन सा एन, आंसर हो जाएगा हमारा एन। और एक चीज़ जान लीजिए, इस फार्मूला का हल जो है ऑलवेज लेफ्ट साइड से काउंट करना है, हमेशा, चाहे कोई भी डायरेक्शन दिया हुआ है ऑलवेज आप इसको लेफ्ट से ही आंसर निकालिएगा। अब एक क्वेश्चन और कर लेते हैं इसमें हम लोग थोड़ा सा लेफ्ट साइड चेंज करके। अब यहाँ पर लिख देते हैं हम, यह अंग्रेजी वर्णमाला में दाएं से बारहवें अक्षर तथा बाएं से अठारहवें अक्षर के मध्य कितना अक्षर है। तो यहाँ पर भी आप देखिएगा, अगर पीसी निकालिएगा तो 12 प्लस 18 कीजिएगा तो 30 आ जाएगा, जो कि 26 से 28 से बड़ा है। ऐसा कंडीशन में आपको इस फार्मूला का यूज करना पड़ेगा ई एम एल, यानी 27 माइनस दाएं से है 12 तो 12 कर दिए और प्लस 18 है तो 18 कर दिए बाई टू। लेकिन एक चीज़ ध्यान रहे, इस फार्मूला का भी अगर हल आ जाता है दशमलव में तो बीच में कोई अक्षर नहीं होगा, जो कि आप पीछे पढ़े हुए हैं। अब यहाँ पर 27 में 15 घटाए, 12 घटाए 15 प्लस 18 बाय टू, पंद्रह और अठारह को ऐड करेंगे कितना हो जाएगा ये तैंतीस, तैंतीस बाय टू यानी साढ़े सोलह हो जाएगा। तो साढ़े सोलहवां कोई लेटर होता है? नहीं होता है। तो आंसर आप इसको लिख सकते हैं पी और क्यू या फिर कोई नहीं। इस तरह से आपका ये पोजिशनल काउंटिंग जो है का क्वेश्चन जो भी आएगा आप लोग इजीली इस फार्मूला से बना सकते हैं। और अगर मेरा ये वीडियो आपको पसंद आता हो तो वीडियो को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट्स में ज़रूर लिखिए कि आपको ये वीडियो मेरा कैसा लगा। और आप कमेंट्स में लिखेंगे तो मैं उससे प्रोत्साहित होकर और बेहतर से बेहतर करने का प्रयास करूंगा और मुझे ये खुशी होगी आप मेरे लिए कुछ कर रहे हैं, ध्यान दे रहे हैं। और हम मिलते हैं अगले क्लास में फिर कल। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।